Hello everybody, welcome to Mystic World 1111। So friends, आज का वीडियो जो है ये रिक्वेस्टेड वीडियो है। अब मुझे ठीक से याद नहीं है कि किसी ने इंस्टाग्राम पर ये रिक्वेस्ट की थी या इधर ही की थी यूट्यूब पर किसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में कि मोहब्बत का कितना इजहार करना चाहिए, और पूछा था कि how often हमें इजहार करना चाहिए अपने प्यार का, कितना बताना चाहिए सामने वाले को कि हमें उससे कितना प्यार है। तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी। I hope कि ये वीडियो शॉर्ट ही हो और टू the point हो। सो बिल्कुल भी आपने वीडियो को स्किप नहीं करना है, क्योंकि जब आप स्किप करते हैं, सही तरह से चीज़ें समझते नहीं, अप्लाई नहीं करते, फिर आपको रिजल्ट्स नहीं मिलते। तो रिजल्ट्स मिलते हैं जब आप पूरी वीडियो को सुनते हैं और चीज़ों को ठीक से अप्लाई करते हैं। तो वीडियो को स्किप नहीं करना है फ्रेंड्स। मोहब्बत का इजहार कितना करना चाहिए, तो अगर आप एक रिलेशनशिप में हैं, अगर आप मैरिज में हैं, अगर आप अपने घर में हैं, व्हाटसोएवर, ये आपके सारे रिश्तों पर अप्लाई होता है कि आपको मोहब्बत का इजहार कितना करना चाहिए, करना भी चाहिए या नहीं। सो करना चाहिए, बिल्कुल मोहब्बत का इजहार करना चाहिए, बल्कि इतना इम्पॉर्टेंट है ना और इतना आप कह लें अंडररेटेड है कि ये बहुत इम्पॉर्टेंट है कि आप किसी के साथ जी रहे हैं, ज़िंदगी गुजार रहे हैं और आप उसको अप्रिसिएशन ही नहीं दिखा रहे। आपके अप्रिसिएशन के जो वर्ड्स हैं इंसान को कहाँ से कहाँ ले जाते हैं आप सोच भी नहीं सकते। आपके अल्फाज की कितनी अहमियत होती है ये आप सोच भी नहीं सकते। क्योंकि एग्जाम्पल के तौर पर अगर आप किसी को बुरा भला कह रहे हैं, हर टाइम किसी की खामियां उसको बता रहे हैं कि तुम्हारे अंदर ये खामी है, तुम ये बुरा करती हो, तुम्हारा ये काम बुरा है, तुम ऐसे तुम वैसे, आप देखें कि वो इंसान नफ़रत के किस लेवल पर पहुंच जाएगा, आपसे कितना डिस्टेंस मेंटेन करने लग जाएगा, किस लेवल पे पहुंच जाएगा वो इंसान, आपसे दूर होता जाएगा जब आप हर वक्त उसकी खामियां उसको याद दिलाएंगे। सो इसी तरह जब आप उस इंसान को अप्रिशिएट करेंगे तो भी आप सोचें कि वो इंसान किस लेवल पर पहुंच जाएगा, उसके दिल में आपके लिए इज़्ज़त, आपकी जगह, आपका मकाम कितना बढ़ जाएगा जब आप उसको अप्रिसिएशन शो करेंगे। और किस तरह शो करनी है ये भी मैं आपको बताऊंगी। तो एक तो चीज़ ये है कि जो आप हर वक्त किसी की तारीफ़ें कर रहे हैं, हर वक्त उसको बता रहे हैं कि मैं तो तुम्हारे बिना जी नहीं सकती, तुम्हारे बिना तो मेरी ज़िंदगी का तसव्वुर नहीं है, ये किसी को नहीं कहना। कभी ये मत कहिएगा कि तुम्हारे बिना मेरी कोई ज़िंदगी नहीं है। That makes you really really unattractive and desperate and sometimes unstable. तो हमने किसी के सामने अनस्टेबल नहीं दिखना है, हम अनस्टेबल नहीं हैं, हम मैच्योर हैं और हम मैच्योरिटी के साथ अप्रिशिएट करते हैं। हम खुशामद किसी की नहीं करेंगे, खुशामद नहीं करनी किसी की, पता चल जाता है जब आप झूठी तारीफ़ कर रहे होते हैं। तो ये बात भी हमेशा अपने जहन में रखिएगा कि अननेसेसरी किसी की तारीफ़ मत किया करें जब तक कि आपके दिल से वो चीज़ नहीं निकल रही है। आपके जब दिल में होता है ना, जब आप दिल से सोच रहे होते हैं अपने दिमाग में कि वाओ यार मुझे इसकी ये हरकत बहुत अच्छी लगी है, उस टाइम आपने उस इंसान को उस पर कॉम्प्लीमेंट देना है बड़े सटल अंदाज में, लाइट से अंदाज में कि मुझे आपका ये चीज़ बहुत अच्छी लगी है, आपने ये चीज़ बहुत अच्छी की है।
तो इस तरह से आपने किसी की तारीफ़ करनी है। हर वक्त खुशामद, हर वक्त उसकी तारीफ़ों के पुल नहीं बांधने। और ये कभी भी किसी को ये मत रियलाइज़ करवाएं कि आपकी तो ज़िंदगी है ही नहीं उसके बिना। अगर आपको असल में ये फ़ील हो रहा है कि किसी के बिना आपकी ज़िंदगी नहीं है, अधूरी है आपकी ज़िंदगी, असल में अगर आप ये फ़ील करें तो भी आपने किसी को ये नहीं कहना। उसके बाद आप बिल्कुल अनअट्रैक्टिव हो जाते हैं और वो इंसान आपको फॉर ग्रांटेड लेना शुरू हो जाता है। तो किसी को अच्छा फ़ील करवाएं, उसकी अच्छी आदतों पर उसको अप्रिशिएट करें, उसकी बुरी आदतों को इग्नोर करें। बुरी आदतों से मुराद उसको अगर बहुत गुस्सा आ जाता है कभी कभार, उसे इग्नोर करें। कुछ बहुत एक्सट्रीम की चीज़ें हैं अगर, तो उनको इग्नोर करने की ज़रूरत नहीं है। उनको आप बोलें कि ये चीज़ें अच्छी नहीं हैं एंड ये अनएक्सेप्टेबल हैं, इसको चेंज करें आप। बाकी जो उनकी अच्छी चीज़ें हैं, अच्छी आदतें हैं, उनको अप्रिशिएट करें और बहुत लाइट स्वीट अंदाज में, ऐसे नहीं कि आप खुशामद कर रहे हैं और बिल्कुल बिछ ही गए हैं कि बस तुम तो बहुत हसीन हो, तुम्हारा तो बड़ा ये, मैं तो कुछ भी नहीं हूँ तुम्हारे आगे, और बस ये नहीं करना कभी भी। तो इस तरह से आपने उनकी सटल अंदाज में तारीफ़ करनी है कि मुझे ये चीज़ आपकी अच्छी लगी। इसके अलावा आप किस तरह किसी की तारीफ़ कर सकते हैं? कभी कभार ऐसे ही रैंडमली सोने से पहले या बिज़ी वर्क शेड्यूल चल रहा है, आप दिन के दरमियान में कभी उस इंसान को अप्रिशिएट कर दें कि यार मुझे आज आपकी काफ़ी याद आ रही है और I just want to say कि मुझे आपका टाइम मेरे लिए बहुत इम्पॉर्टेंट है, आप जो आपकी जो एफ़र्ट्स हैं मेरे लिए उसको मैं बहुत अप्रिशिएट करती हूँ या करता हूँ। इस तरह से ज़रूर कहा करें, बहुत इंपॉर्टेंट होता है। हम लोग अपने रिश्तों में, हमारे इर्द गिर्द काफ़ी लोग हमारे लिए बहुत सी एफ़र्ट्स डाल रहे होते हैं, चाहे छोटी हों, बहुत कुछ कर रहे होते हैं, लेकिन हम उन्हें अप्रिशिएट करना भूल जाते हैं। So this is so important. और ग्रेटिट्यूड भी कितना इंपॉर्टेंट होता है ना, इसी तरह अप्रिसिएशन बहुत इंपॉर्टेंट है छोटी छोटी चीज़ों के लिए। अगर आपके घर में आपके पेरेंट्स आपके लिए कितना कुछ करते हैं तो उन्हें अक्सर अप्रिशिएट किया करें कि आप लोगों ने मुझे जिस तरह पाला, जो आपकी एफ़र्ट्स हैं मैं बहुत अप्रिशिएट करती हूँ या करता हूँ और मैं बहुत ग्रेटफुल हूँ आपके लिए कि आप मेरी लाइफ में हो। इस तरह अक्सर कह दिया करें अपने लव्ड वंस को, उनको पता होना चाहिए कि वो इम्पॉर्टेंट हैं, they should feel loved, right. तो उनको बताया करें अपने लव्ड वंस को कि आपको उनसे मोहब्बत है, वो आपके लिए इम्पॉर्टेंट हैं, उनकी राय आपके लिए इम्पॉर्टेंट होती है, वो एक अच्छे इंसान हैं, उनकी अच्छी आदतों को <clears throat> हाईलाइट किया करें। सो ये चीज़ आपको करता करते रहना चाहिए। कितना करना चाहिए? महीने में एक दफ़ा, महीने में एक दफ़ा तो ये ज़रूर कहा करें कि आपका टाइम, आपकी एफ़र्ट्स मेरी सर आंखों पर हैं। जैसा भी आप, आपका स्टाइल है बोलने का, आपके वर्ड्स का चुनाव है, उस तरह से करके आपने उनको बताना है कि यू अप्रिशिएट देम, किसी ना किसी तरह उन्हें अप्रिशिएट किया करें। और अप्रिसिएशन किस तरह करनी है अब मैं आपको ये बताने लगी हूँ। हमेशा किसी की लुक्स के ऊपर, उनकी कपड़ों के ऊपर कॉम्प्लीमेंट्स मत दें, क्योंकि ये एक वो चीज़ है बड़ी कॉमन है, हर कोई करता है।
कपड़ों पर तारीफ़ करना, उनके चेहरे पे तारीफ़ कर देना, उनकी खूबसूरती की तारीफ़ कर देना, नो, आपने उनकी एफ़र्ट्स के ऊपर तारीफ़ करनी है। फिर आप देखिएगा कि वो इंसान कितनी आपकी इज़्ज़त करेंगे और आपके लिए और करेंगे, आपसे और प्यार करेंगे। बट आपने दिल से करनी है ये चीज़, ऐसे फेक करके नहीं करनी। अगर आपको दिल से एक चीज़ का आइडिया है तो आपने करना है अप्रिशिएट। उनके काम के हवाले से करें, स्पेशली अगर आपने किसी मेल को अप्रिशिएट करना है उनके काम के हवाले से करें कि wow I am so impressed, आप अपने काम में कितनी मेहनत करते हैं, आप बहुत परफेक्ट हैं अपने काम में, सो आई रियली अप्रिशिएट आपकी मेहनत, आपके हार्ड वर्क पर मुझे बहुत हैरानी होती है, दिस इज़ सो नाइस। इस तरह का कॉम्प्लीमेंट, आपने मुझे टाइम दिया था उस दिन, आपने मेरे लिए टाइम ऐसे निकाला था, आई रियली अप्रिशिएट दैट, मुझे बड़ा अच्छा लगा था आपने मेरे लिए ऐसे टाइम निकाला था। इस तरह कॉम्प्लीमेंट आपने करना है किसी मेल को। फीमेल हो तो उनके माइंड पर उनको कॉम्प्लीमेंट करें, you are very intelligent, you are very smart. Female हैं तो उनकी लुक्स पर भी किया करें, this is very important. Females को जब आपने करना है ना अप्रिशिएट, उनकी कपड़ों के ऊपर, उनके फेस के ऊपर आपने ज़रूर करना है compliment, because this is so important. शादियों में अक्सर ऐसा होता है कि आप शादियाँ हो जाती हैं, मर्द कॉम्प्लीमेंट्स देना छोड़ देते हैं, जिसके बाद ख़वातीन बहुत सैड होती हैं और उनका हक होता है, वो इतना बन संवरती हैं उनके लिए, तो वो उनको नहीं अप्रिशिएट करते, इससे भी रिश्ते ख़राब होते हैं। ये चीज़ बहुत अंडररेटेड है, इसके बारे में बात ही नहीं करते हैं लोग। दिस इज़ सो इंपॉर्टेंट कि आप अपने पार्टनर को अप्रिशिएट करें, उसकी खूबसूरती की तारीफ़ करें, और फीमेल को तो इतना खूबसूरत बनाया गया है कि उसकी तारीफ़ करनी चाहिए, राइट? तो अगर आप मर्द ये देख रहे हैं वीडियो, मेल देख रहे हैं, तो जो भी फीमेल हैं आपकी ज़िंदगी में उनको अप्रिशिएट इस तरह से भी किया करें, उनको भी अप्रिशिएट किया करें कि you are very smart, you are intelligent, आपका साथ देना, आपका मुझे अंडरस्टैंड करना, this is so nice, I feel so connected. और फिर उनके कपड़ों पर कॉम्प्लीमेंट ज़रूर दिया करें। जब भी आप उनसे मिलें ज़रूर नोटिस करें, क्योंकि वो ख़ास आपके लिए बन संवरती हैं, तो ज़रूर नोटिस करें और कहें कि you are looking beautiful whatsoever, जो भी उन्होंने पहना होगा उसके ऊपर ज़रूर कॉम्प्लीमेंट दें, उनके चेहरे पर जो भी उनमें चेंज आया उसके ऊपर ज़रूर कॉम्प्लीमेंट दिया करें। ये छोटे छोटे कॉम्प्लीमेंट्स इतना ज़्यादा बड़ा इम्पैक्ट डालते हैं कि आप सोच भी नहीं सकते। आप जो छोटी सी बात कभी किसी को कहते हैं ना, अप्रिशिएट करते हैं, वो घंटों उसके जहन में रहती है और उसके अंदर एक अजीब सा कॉन्फिडेंस बिल्ड होता है। ये चीज़ आपको नहीं पता कितना ज़्यादा गहरा असर करती है किसी के ऊपर, and it works like magic. मैंने ये ट्राई भी किया है, मैंने किया है ज़िंदगी में ये, और दिल से जब किसी की तारीफ़ करो और वो लोग आपसे जुड़ना चाहते हैं, वो आपको अपनी हर चीज़ आपके साथ शेयर करते हैं, बिकॉज़ वो वो ये सोचते हैं कि यार वो इंसान इतना अप्रिशिएट करता है, वो इतना पॉजिटिव वाइब्स देता है, मैंने अपनी ये खुशी, मैंने अपना ये न्यू ड्रेस उसको दिखाना है, मैंने ये जो नया काम शुरू किया ना, ये मैंने उसको बताना है सबसे पहले, बिकॉज़ वो इंसान सही से समझेगा, अप्रिशिएट करेगा, मुझे कॉम्प्लीमेंट देगा, वो फिर और आपकी तरफ आते हैं और आपको दिखाते हैं, आपसे शेयर करते हैं हर चीज़, बिकॉज़ आप इतनी पॉजिटिव वाइब दे रहे होते हैं, आप अप्रिशिएट करते हैं किसी को, ये एक इतनी हाई वाइब्रेशन है, ग्रैटिट्यूड, अप्रिसिएशन, ये बहुत बहुत इसकी हाई वाइब है और इसके ज़बरदस्त मैजिकल रिजल्ट्स हैं। तो ये चीज़ आप ज़रूर अपनी ज़िंदगियों में ऐड करें। जिन लोगों को आप अप्रिशिएट नहीं करते, अपने फ्रेंड्स को अप्रिशिएट करें कि उनकी दोस्ती, उनके साथ के लिए आप कितने ग्रेटफुल हैं कि उन्होंने आपका हर वक्त में साथ दिया है, वो कितने अच्छे दोस्त हैं आपके कि उन्होंने आपको वक्त दिया है। और फिर अपने माँ बाप को, अपने लवर को, सबको अप्रिसिएशन बहुत इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स। और जिस तरह मैंने आपको बताया, खुश आमद नहीं करनी हर वक्त, किस तरह उनकी तारीफ़ करनी है सडल वे में, इस तरह से आपने उनको अप्रिशिएट करना है। सो आई रियली होप कि ये वाला वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा। अगर रहा तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और सजेशंस भी दीजिएगा जिन पे मैं वीडियोस बनाऊँ। So thank you so much for watching. I will see you in my next video. Till then, love you lots, bye bye.